मैं आप से पूछू कि आजाद भारत के इतिहास का सबसे बड़ा फ्रोड क्या है तो आप क्या बोलेंगे मुझे मालू है क्या बोलेंगे कोई कहेगा तूजी गोटाला कोई कहेगा कोहला गोटाला कोई कहेगा बोफोस गोटाला कोई कहेगा हेलिकॉप्टर गोटाला कोई कहेगा यूरिया गोटाला सबके अपने अपने जवाब हो सकते हैं लेकिन आजाद भारत के इतिहास में एक और बड़ा गोटाला एक और बड़ा फ्रोड एक और जबर्दत दोका जन्ता के भावनाओं पर उनके जीवन पर पचास साल पहले हुआ था और मैं याद दिलाना चाहता हूँ यह फ्रोड था कॉंग्रेस ज्वारा पचास साल पहले बेश में गरीबी हटाने की गारंटी कॉंग्रेस की हर गारंटी के साथ कॉंग्रेस के नेतां और अमीर हो जाते हैं और देश का नागरीग और गरीब हो जाता है कॉंग्रेस के इसी फ्रोड के कारण दोहजार चौदा तक देश के दस करोड से जादा परिवारों के पास सवचालाई नहीं था कॉंग्रेस के इसी फ्रोड के कारण दोहजार चौदा तक करीब पचास करोड लोगों का बैंकों में खाता तक नहीं था कॉंग्रेस के इसी फ्रोड के कारण देश के लाखो गाउं सड़क संपर से बंचित थे कॉंग्रेस के इसी फ्रोड के कारण आजादी के इतने दसकों बाद भी सोला करोड घरों में नल से जल नहीं पहुँच रहा था कॉंग्रेस ने पचास साल पहले गरीबी हटाओ का ये फ्रोड शुरू करके बर्सों तक हर चुनाओं में इसे बुनाया गरीब को जुठा वाइदा कर बर्सों तक सरसाया साथियों दो